हेलो फ्रेंड्स, मैं गौतम कुमार आप सबों को एक बार फिर से Arjak Sangh Official TV चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आ, मेरे साथ माननीय arun kumar gupta जी जुड़े हुए हैं और उन्हीं से जानूंगा कि जब हमने आ, किसी भगवान को नहीं देखा, राम जी, सीता जी, चाहे जितने भी छप्पन करोड़ देवी देवता अपने आ, हिंदू आ, धर्म में हैं, हमने उनको नहीं देखा तो हमने हम उनको नहीं मानते। उसी तरह से अगर देखा जाए तो ना हम गौतम बुद्ध को देखें, ना ही हम बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को देखे हैं, फिर भी उनके विचार को मानते हैं और हम लोग कैसे उनको माने और क्या उनका तथ्य है, आप बताने का प्रयास करें।
देखिए, हम इस बात में दम नहीं है और कमेंट इस तरह से जो करते हैं बहुत बच्चे के तरह ही कमेंट है। कोई चीज़ हम देखें तभी उसको सत्य माने और न देखे तो असत्य। तो दो ठो सत्य होता है, एक वास्तविक सत्य होता है, एक व्यवहारिक सत्य होता है। जब हम बस ट्रेन में सफ़र करते हैं तो देखते हैं कि रेल से जब हम आगे बढ़ते हैं तो पेड़ पौधा घर दुआर को पीछे भागते हुए, लेकिन ये व्यवहारिक सत्य है। व्यवहार में देख रहे हैं कि हम पूरब दिशा में ट्रेन से जा रहे हैं तो देखते हैं कि पश्चिम के तरफ पेड़ पौधा घर दुआर पश्चिम दौड़ रही है, भाग रही है। क्योंकि ज्ञान के अभाव में हम समझते हैं नहीं हैं। जब हम आगे जाएंगे तो सब चीज़ पीछे जाएगी। तो व्यवहारिक सत्य है कि पीछे देखते हैं कि पेड़ पौधा पीछे घर घर दुआर पीछे के तरफ दौड़ रही है, लेकिन वास्तविक सत्य क्या है कि हम आगे जा रहे हैं। तो अभी तक जितने लोग हैं ये कमेंट करते हैं कि हम राम को नहीं देखे, चाहे अथी बुद्ध को नहीं देखे और बाबा साहब अंबेडकर को नहीं देखे तो उनको हम सत्य मान लेते हैं। तो उसी तरह से तो हम राम को नहीं देखे तो राम को क्यों नहीं हम सत्य मानते हैं। राम को जब बाबा साहब अंबेडकर को नहीं देखे, अब बुद्ध को नहीं देखे तो उनके बात को आज हम सत्य मान रहे हैं। तो इसी तरह से हम लोग राम को और कृष्ण को नहीं देखे हम उनको सत्य मानना चाहिए। तो नहीं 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 नहीं, ये तो टोटल अतार्किक बात है। जो पूछते हैं वो बच्चे लोग हैं, उनके सोच में बहुत कमी है। किसी चीज़ को जानने के लिए दृष्टिकोण होना चाहिए, वैज्ञानिक तर्क होना चाहिए, वैज्ञानिक प्रयोग होना चाहिए। आज पृथ्वी पर चालीस हजार वर्ष से मानव का प्रादुर्भाव हुआ और वैज्ञानिक वैज्ञानिकों ने पृथ्वी पर बहुत से उथल पुथल हुए हैं और उस उथल पुथल से जब एथी टेस्ट करके कार्बनिक यौगिक क्रिया टेस्ट करके पता लगता है कि ये जीव कितना दिन पहले इस पृथ्वी पर था, जिसका समूल नष्ट हो गया, आज नहीं है लेकिन था। लेकिन भारत में राम रावण के बारे में तो भाई राम रावण का तो काल्पनिक चीज़ है।
ये सच्चाई है कि कोई इसका, किसी का अगर पैदाइश है तो उसका स्थान होगा, मरा होगा तभी मरने का उसका जगह होगा। फलाना कैसे पैदा हुआ, अब फलाना मर गया कैसे, तो जाके हिमालय में गल गया। अरे ऐसा नहीं होता है, ये टोटल अतार्किक बात है। और बुद्ध पैदा हुए, इसका ट्रेस है, उनका लिटरेचर है, उनकी वाणी है। और बाबा साहब अंबेडकर है तो वो भारत में संविधान दिया जिसके आधार पर हमारा समाज, सरकार, देश चल रही है। ये तो सब प्रमाणित चीज़ है। और वो अप्रमाणित चीज़, काल्पनिक चीज़ को हम लाइक करते हैं कि यथार्थ समझते हैं, तो ये तो बचपना है। और हम एग्जाम्पल सजीव का निर्जीव से दें, जो चीज़ नहीं था उसको हम साकार करना चाहते हैं, तो ये तो पागलपन है, ये अंधविश्वास है, ये पाखंड है। कैसे जिस समय का राम का बात आता है, कृष्ण का बात आता है, छः हजार बरस पहले क्या इस स्टेज रहा होगा मानव समाज का? क्या उस समय कपड़ा का या उस समय किसी चीज़ का इन्वेंशन था? उस समय लोहा का इन्वेंशन या कोई प-, कोई विशेष ज्ञान तो था नहीं, सब अज्ञानी लोग थे, न भाषा का इन्वेंशन हुआ था टोटल। उस समय जब बुद्ध के समय बुद्ध रहे होंगे, उस समय भारत का जनसंख्या एको करोड़ नहीं रहा होगा। अब माइनस करते जाइए कि उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ, तो उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ तो भारत पाकिस्तान मिला के तैंतीस करोड़ जनसंख्या था। आज कितना हो गया दोनों मिला के, और इससे माइनस करते चले जाइए, क्लियर हो जाएगा कि बुद्ध के समय एक करोड़ भारत में, अफगानिस्तान से बर्मा लेकर के, नेपाल से लेकर लंका लेकर के भारत था, इतना दूर में उस समय कितना तो लाख में रहा होगा, समझ गए। तो ये तो सब विज्ञान है, मैथ है, इस सब के आधार पर साबित हो जाता है।
तो साथियों, वीडियो के माध्यम से हम माननीय arun kumar gupta जी से यह बताने का प्रयास किए कि जो समस्या था कि हम अर्जक शोषित मूल निवासी भाई जो हैं और जिन्होंने भी यह कमेंट किया था कि अगर हम भगवान को नहीं देखे तो चलो भगवान को नहीं मानते, तो उसी तरह से अगर हम गौतम बुद्ध हो गए, महा रामस्वरूप वर्मा हो गए, अंबेडकर साहब हो गए, उनको भी तो नहीं देखे तो उनको क्यों माने। तो यह सही में देखा जाए तो बहुत ही बच्चों वाली प्रश्न थी और फिर भी मैंने माननीय arun kumar gupta जी से इसका जवाब दिलवा दिया। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, जितना हो सके शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय अर्जक, जय शोषित, जय मूल निवासी।